नमोस्तु आचार्य श्री। आकाश जैन जागृति इनक्लेव आपसे शंका कर रहे हैं। आचार्य श्री, जब कोई प्रतिमा जी कुएँ से प्राप्त होती है तो आचार्य श्री उस कुएँ में अतिशय देखने को मिलता है। उस कुएँ का जो भी पानी पीता है वह अपने रोगों को रोगों से मुक्त हो जाता है। और इसी प्रकार आचार्य श्री जो चौंसठ रिद्धिधारी मुनिराज होते हैं या उन चौंसठ रिद्धियों में से कोई भी रिद्धि होती है तो आचार्य श्री उनके मलमूत्र में भी औषधीय रूप बहुत सारे गुण उत्पन्न हो जाते हैं। तो आचार्य श्री इनके सेवन करने से वह रोगी निरोग हो जाता है। आचार्य श्री अगर हम गंधोदक ग्रहण करते हैं तो बहुत से लोग मना करते हैं कि गंधोदक को पीना नहीं चाहिए, सिर्फ लगाना चाहिए। अगर गंधोदक में कोई भी औषधीय गुण है तो हम उसे पी क्यों नहीं सकते? जिस प्रकार हम कुएँ का जल पी सकते हैं तो उसी प्रकार गंधोदक भी हुआ तो हम उस गंधोदक को क्यों नहीं पी सकते? आचार्य श्री मेरी शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
भगवान की रिद्धियों का फल हमें देखने को मिलता है। कितनी रिद्धियाँ होती हैं? चौंसठ रिद्धियाँ होती हैं, ठीक है ना। और चौंसठ रिद्धि जो हैं वो अरहंत की होती हैं। मुनि काल की जो रिद्धि की बात आप कर रहे हैं कि मुनि अवस्था में, तो सबसे पहले तो हम आपको ये बता दें कि जो तीर्थंकर जिन्होंने प्रगति बंद बांध लिया है उनका मुनि अवस्था में आहार तो होता है पर निहार नहीं होता है। क्या नहीं होता है? आहार होता है पर निहार नहीं होता है। तो निहार नहीं होता है तो क्या वो तत्संबंधी रिद्धियाँ भी नहीं होती हैं? जो मलमूत्र को स्पर्श करके आने वाली जो हवा है उसके प्रभाव से रोगी ठीक हो जाते हैं, तो वो रिद्धि तो होती है, ठीक है ना, वो रिद्धि नियम से होती है, लेकिन मलमूत्र होगा तो रिद्धि होगी ऐसा नहीं है। उसकी जो शक्ति है आत्मा में उनके सदा मौजूद रहती है। लेकिन कुछ ऐसे भी ऋषि हैं जिनको तीर्थंकर प्रगति का बंध नहीं है, पर वो महामुनिराज हैं और उनको ऐसी रिद्धियाँ प्राप्त हो जाती है। तो मान लो कोई ऐसे मुनिराज हैं जिनको इस प्रकार की रिद्धि प्राप्त हो, मल औषधि, जल औषधि आदि ऐसी रिद्धियाँ हैं, वो उनको प्रकट हो चुकी हैं। तो मल मूत्र आदि को सेवन करने से कोई रोग ठीक होता है ऐसा नहीं है। उनके मल मूत्र आदि करने से, जैसे कफ है, उनको कफ उनने थूक दिया तो उससे हवा स्पर्श होकर के किसी रोगी को लग जाएगी तो रोगी ठीक हो जाएगा। ऐसे ही मल को स्पर्श करके कोई हवा आ गई और रोगी को लग गई तो वो क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। ऐसे रिद्धिधारी मुनिराज जिनके जैसे कि बरसात हुई और पानी शरीर में टच हुआ और पानी बह करके जहाँ चला गया तो वो कहीं रोगी वहाँ पड़ा हो, बीमार पड़ा हो, पानी स्पर्श उसको लग गया तो वो रोगी भी क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक है ना।
तो आपने देखा रिद्धिधारी मुनिराज के जल को स्पर्श करके उसने स्पर्श किया तो ठीक हुआ। ऐसे ही भगवान की जो प्रतिमा है वह प्रतिमा भी अपन ने चौंसठ रिद्धियों की उसमें स्थापना की है और उससे स्पर्श होकर के जो जल है वह औषधि का काम कर सकता है, तो उसको पीने की ज़रूरत ही क्या है। जैसे मुनिराज के इस शरीर से जल स्पर्श होकर किसी को लग गया तो वो ठीक हो गया, तो ऐसे ही भगवान की इसकी प्रतिमा को स्पर्श होकर के वह जल आया और किसी ने माथे में लगाया, मस्तक में लगाया, वो ठीक हो गया। तो जब बाहर से ही ठीक हो जा रहे हैं तो उसे पीने की ज़रूरत ही नहीं है। अब कुएँ में प्रतिमा मिली, अब कुएँ में प्रतिमा मिली तो कहा वो सारा गंधोदक बन गया। गंधोदक ऐसे नहीं बन जाता, जल में डूबी हुई प्रतिमा का गंधोदक नहीं बन जाता है। गंधोदक कब बनता है? जब उसे हम मंत्र उच्चारण पूर्वक, मंत्रों का, महामंत्रों का उच्चारण होता है और उस उच्चारण से हम जब प्रतिमा का अभिषेक करते हैं, शांति धारा आदि करते हैं, महाअभिषेक करते हैं, तब जा कर के वह मंत्र जो उदक है वो गंधोदक का रूप लेता है और फिर उसे हम मस्तक में ऊपर लगाते हैं, ठीक है ना। तो कुएं में प्रतिमा यदि अज्ञात में पड़ी है, खूब पानी पी रहे हैं, स्वास्थ्य ठीक हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, और निकालने के बाद भी उस जल का जो है पीने आदि में उपयोग किया जा सकता है, लेकिन गंधोदक का इस प्रकार से उपयोग नहीं किया जा सकता है जिसका हमने बहुत ही मंत्रोच्चारण पूर्वक जो है उसे स्वीकार किया है। अब देखिए बरसात हो रही है, बरसात होकर के भगवान की प्रतिमा में बहुत पानी बरसात में गिरा और वह पानी जो है बहते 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 नदी में चला गया, कुएँ में चला गया, तो वो ग्रहण करने योग्य है, बिल्कुल ग्रहण करने योग्य है, उसे आप ग्रहण कर सकते हैं। लेकिन जो मंत्रों के उच्चारण पूर्वक जो है अभिषेक आदि किया गया, वो गंधोदक जो है उसे हम पीने में ग्रहण नहीं करते हैं, उसको अपने मस्तक में लगा करके श्रद्धा भाव से ग्रहण करते हैं और उसमें हमारे रोग शोक सब जो है दूर हो जाया करते हैं।
नमोस्तु आचार्य श्री। प्राची जैन रतलाम आपसे शंका कर रही हैं, आचार्य श्री jain dharm अहिंसा प्रधान है। इस धर्म में किसी को भी किसी भी प्रकार से हिंसा पहुंचाने या कष्ट पहुंचाने पहुंचाना आगम के विरुद्ध है। तो आचार्य श्री मेरी यह शंका है कि मुनिराज लोग मोर के पंख की पिच्छी धारण करते हैं, तो आचार्य श्री मोर के पंखों को जब निकालते होंगे तो मोर को भी कष्ट होता होगा, तो फिर मुनिराज किसी जीव को कष्ट पहुंचाकर उनके पंखों को इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? आचार्य श्री मेरी शंका का समाधान करें। नमोस्तु।
बिल्कुल आपने सही कहा कि jain dharm जो है अहिंसा प्रधान है और अहिंसा ही सर्वोपरि है। और इसी को आचार्यों ने कहा है कि ऐसे अहिंसा का जो पालन करता है उसे देवता भी नमस्कार करते हैं। धम्बो मंगल मुकुटम अहिंसा समेत वो देवा भी तस्पणवंती जस धम्बे सया मणो। ऐसे अहिंसा धर्म को जो है देवता गण भी नमस्कार करते हैं जो ऐसी अहिंसा को अपनी आत्मा में धारण करते हैं, ठीक है ना। तो ऐसी अहिंसा का पालन करने वाले महामुनिराज महाव्रती मुनिराज जो हैं वो कभी भी ऐसे मोर के पंख को ग्रहण नहीं करते हैं जो मोर को कष्ट देकर के प्राप्त किए जाएं। ठीक है, देखिए कार्तिक माह में, वर्ष के एक कार्तिक माह आता है दीपावली के समय, उस समय मोर जो है स्वयमेव ही अपने समस्त पंखों को अपनी चोंच से निकालते हैं। ऐसा मूलाचार ग्रंथ में लिखा हुआ है। समस्त ग्रंथों, समस्त पंखों को अपने चोंच से ही बाहर निकालते हैं, भार को ख़त्म कर देते हैं। जैसे आपके बहुत सारे बाल हो जाते हैं ना, तो आपको कैसा लगता है? अजीब सा लगता है, तो आप उसे क्या करते हैं? कटिंग करा देते हैं, निकलवा देते हैं। तो मोर के पास तो कोई कैंची वैंची तो है नहीं कि जो वो निकाल ले, कटिंग कर ले, ठीक है ना। तो वो अपने पीछे मुड़ करके अपनी चोंच से सारे पंखों को क्या करते हैं, निकाल देते हैं। तो वर्ष में एक बार वो स्वयं ही अपने समस्त पंखों को निकालते हैं। और आपको पता है तभी मुनिराज लोग भी पीछे परिवर्तन करते हैं। चतुर्मास के बाद कार्तिक माह में ही क्या करते हैं, उन पंखों को वो स्वीकार करते हैं जो उन्होंने स्वयं निकाले हैं। और वो इतने सॉफ्ट होते हैं कि जिसके माध्यम से कहीं भी हम मार्जन करें तो छोटा बारीक जीव जो हमको दिख नहीं रहा है, वो जीव की भी जो है हिंसा ना हो, उसका, उसकी मृत्यु ना हो, उससे बचाने का काम वो पंख करता है, इसलिए मोर के पंख लेते हैं। तो पूरे पक्षियों में सिर्फ एक ही यह मोर पक्षी है जो अपने स्वयं बालों को, पूरे पूरे बालों को साल में एक बार निकाल देता है और उन्हीं बालों को ही हमारे दिगंबर मुनिराज जो है ग्रहण करते हैं। बाकी जितने भी बाल निकाले जाते हैं वो काट के निकाले जाते हैं या खींच के निकाले जाते हैं, लेकिन मोर पंख को नहीं। तो इसलिए दिगंबर जैन संत जो है महा अहिंसा प्रधानी हैं, वो किसी भी जीव को कष्ट दे करके कभी अपनी ऐसी प्रवृत्ति नहीं करते हैं जिससे कोई जीव को कष्ट पहुंचे। तो मोर पंख लेना एक अहिंसा का प्रतीक है, संयम का प्रतीक है और किसी जीव को कष्ट पहुंचाना नहीं है उसके माध्यम से, अपितु सबके कष्टों को दूर करने का कार्य जो करती है वो पंख करती है। और आचार्यों ने बहुत सारे इसके गुणों की बात की गई है। गुणों की बात का वर्णन जो है मूलाचार में, भगवती आराधना में और भी बहुत सारे ग्रंथों में प्राप्त है। इस, उस ग्रंथों से आप इसके बारे में पढ़ भी सकते हैं।
सभी को सादर जय जिनेंद्र। आप नित्य आगमधारा शंका समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से सुन रहे हैं और अपनी शंकाओं का आगम के अनुसार समाधान पा रहे हैं। और पूज्य गुरुदेव की छह डाला की पाठशाला भी आप Aadinath Tv Channel के माध्यम से नित्य देख रहे हैं और घर बैठे स्वाध्याय कर रहे हैं। अगर आपको पाठशाला संबंधित कोई भी शंका आपके मन में उत्पन्न हो रही है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर भेज सकते हैं और अन्य सभी शंकाएं हमें भेज सकते हैं और आपको उन शंकाओं का आगम के अनुसार समाधान प्राप्त होगा पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से और Aadinath TV Channel के माध्यम से। आप इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक भी बन सकते हैं और पूरे देश में अपना नाम प्रसारित करा सकते हैं। अगर आप इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक बनना चाहते हैं तो हमें नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। एक महीने के लिए ग्यारह हज़ार रुपये की राशि के माध्यम से आप पुण्यार्जक बन सकते हैं और अपना नाम Aadinath TV Channel के माध्यम से पूरे विश्व में प्रसारित कर सकते हैं। जय जिनेंद्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।